नमस्कार स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पे करंट अफियर्स के हमारे एक सीरीज चली है जो जनुवरी 2023 से अगस्त 2023 तक के जितने भी करंट अफियर्स हैं हम उनको डिसकस कर रहेंगे इस सीरीज में तो चलिए सुरू करते हैं आज की इस सीरीज का जो पहला क्वेशन है वो है आपका कि ब्रिक्स सिकर समेलन 2023 का आईजन कहां पे किया गया है तो जो ब्रिक्स सिकर समेलन है इसका जो आईजन किया गया है वो आपका किया गया है रक्षन अफ्रिका में इसके बारे में थोड़ा जानते हैं ब्रिक्स की अगर हम बात करें तो इसकी जो स्टैबलिस है जो इसका जो स्टापना हुई है वो 2009 में हुई है 2009 में हुई थे पहले ये चार देशों का समूह था बात में 2010 में इसमें South Africa South Africa एक नया देश एड़ हुआ इस तरीके से आप इसमें 5 देश सामिल हैं तो इस तरीके से ब्रिक्स से अब ये ब्रिक्स नाम दिया गया है इसमें अगर देशों की बात करें तो इसमें कौन-कौन से देश सामिल हैं उनके बारे में बात करते हैं ब्रिक्स में सामिल हैं आपके ब्राजिल, रूज, भारत, चीन और 2010 में आपका साउथ अफ्रिका भी इसमें एड़ हो गया था तो इस तरीके से इसका नाम जो है ब्रिक्स से ब्रिक्स हो गया इसके अलावा अगर इस बार की थीम की हम बात करते हैं तो वो था ब्रिक्स और साउथ अफ्रिका परस्परिक तेज बिकास सतत बिकास और समाव एसी बहुपक्षवाद के लिए साज़ेदारी यह इसका इस बार का भी साई था अगला आपका जो क्वेशन है वो है आपका हाली में आईजित किये गए विश्वा आईजित किये गए महिला फीपा फुटबॉल विश्वकप दो जाटेज का जो आईजन है वो कहाँ पे जो बिजेता है वो कौन बना यानि जो 2020 का FIFA महिला फुटबॉल विशो कप है उसका बिजेता कौन बना तो उसका जो बिजेता बना है वो इस्पैन की महिला टीम बनी है इस्पैन ने महिला FIFA विशो कप 2023 का खिदाब जीता है और आस्टेलिया के सिड्नी स्टेडियम में केले गए फाइनल मैच में इस्पैन ने इंग्लेंड को एक सुन्य से हराये इस्पैन की टीम पहली बार महिला FIFA विशो कप चैंपियन मनी है और अगर 2022 में मैंस वर्ल कप की अगर हम बात करें तो वो अर्जेंटीना ने जीता है इसके बाद आपका अगला क्वेशन है आपका हाली में किस राजे ने इंदरा गांदी मुप्त स्मार्टफोन यूजना लौंच की है तो ये आपकी यूजना जो लौंच की है वो की है राइस्तान राजे ने राज्तान की मुख्यमंत्री जो हैं वो हैं सोगहलोत और इन्होंने इंदरा गांदी मुप्त स्मार्टफोन यूजना लौंच की है योहा कारेकरम राजे में महिलाओं को मुप्त मुबाइल फोन इंटरनेट और बॉइस कॉल सेवाएं परदान करेगा स्मार्टफोन का वितरन 10 अगस्त से 30 अगस्त 2023 तक किया गया जिसमें बिद्वाओं और तलाग सुदा महिलाओं को प्रात्मिक्ता दी गई है अगला आपका क्वेशन है कि हाले में 5 अगस्त को जम्मु कस्मीर से धारा 307 तर हटाने के कितने वर्स पूरे हो गए हैं तो ये आपके 4 वर्स आपके पूरे हो गए हैं इसमें जम्मु कस्मीर से धारा 307 तर हटे हुए यानि 4 वर्स पूरे हो गए हैं के अंदर सरकार ने 4 साल पहले 5 अगस 2019 को जम्मु कस्मीर को खास दर्जा देने वाले आर्टिकल अनुछे 370 को क्या अगर दिया था निरस्ट कर दिया था के अंदर सरकार के इस एतियासिक फैसले को बीते 4 सालों में जम्मु कस्मीर में काफी बदला हुए हैं अगला आपका क्वेशन है कि हाली में भारत ने 3 जैबलिन थ्रू दिवस कब मनाया है तो जो जैबलिन थ्रू दे है वो आपका कब मनाया गया है यह मनाया गया आपका 7 अगस्ट को इसके बारे में डिटेल से जानते हैं 7 अगस्ट को क्या हुआ था कि भारती एथलेटिक्स ने भारती एथलेटिक्स नीरच चोपड़ा ने 7 अगस्ट को जो टोक्यो में 2021 में उलम्पिक हुए थे उसमें उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था और इसमें उन्होंने 87.58 मीटर क्या किया था बाला फेंका था तो इसी उपलाक्ष में भारती एथलेटिक्स फेडरेशन ने क्या करा राश्टी जैवलिन दिवस्ट मनाने के रूप में इसको फैसला लिया है इसके बाद आपका अगला क्वेशन है अगर रूप मेला की हम बात करें तो इसको अन्य नाम से जाना जाता है क्या जर्मन रूमांतिका जर्मन रूमांतिका या फिर जानते हैं इसको फिर इसको जाना जाता है किसके रूप में जर्मन मसूरिका इसके अन्य नाम है यानि जर्मन रूमांतिका या जर्मन मसूरिका अगर बोला जाए तो यह किस बिमारी का नाम है तो रूप मेला का अन्य नाम है इसके अलावा जुलाई 2020 को विश्व स्वास्ते संगठन ने दक्षिन पूर्वी एश्याई चित्र गोशना की कि बूटान और तिमूर लेस्टे ने रूबेला को सपलता पूर्वा क्या करते हैं समाप्त कर दिया गया है इसके बाद आपका अगला क्वेशन है अगला आपका जो क्वेशन है वो है हाली में भारत के किस रेलवेः स्टेशन को यूनेसको एशिया पेसिफिक insya पूरुसकार मिला है ये है आपका कहां पर ये आपका पढ़ता है महरास्त में मॉंबई महरास्त में ये एक सो उन्सोतर वर्स पुराना भाइकला रेलवेज टेशन है और इसने अपने मूल गोरब को बहाल करने के कारण यूनेसको का एशिया पर सांस्कृतिक बिरासत पुरुसकार जीता है इसके बाद आपका अगला वेशन है हाली में अंतराश्टी बाग दिवस पर जारी रिपोर्ट के अनुसा भारत के किस राज़े में सरवादिक बाग हैं यानि अगर बागों के बात करें कि सरवादिक बाग किस राज़े में हैं तो वो हैं आपके मध्यपरदेश में इसके अलावा 29 जुलाई 2023 को क्या किया गया था कॉर्वेट टाइगर रिजर्व में मनाये गई बैशुक बाग दिवस के अवसार पर केंदरी रज्यमंत्री अशुनी कुमार चौपी द्वारा एक ब्रिस्तित रिपोर्ट जारी की गई ठीक है जिसमें बताया गया कि सरवादिक अगर बागों की आबादी की हम बात करें तो सरवादिक कहां पे है मध्यपरदेश में है 785 उसके बाद है करनाटक में 563 उत्राखंड में है 560 अभी अगर बात करें उत्राखंड में बागों की संक्या कितने है तो वो 560 है और महा माराष्ट में 444 हैं अंतराष्टी बागदिवस पट्टे कुर्ष 29 जुलाई को मनाया जाता है हाली में इसुरों ने PSLV C-56 रोकेट से किस देश के साथ गुरहों को सपलतापूरव पच्छेपित किया है तो ये आपका किया है सिंगापूर के 30 जुलाई 2030 को इसरों ने सिंगापूर के DSSAR उपग्राव सहित साथ उपग्रावों को आंदर परदेश में स्रीहरी कोटा से सपलतापूरव पच्छेपित किया है दुरवी उपग्राव परच्छेपन यान PSLV C56 ने इस उपग्रावों को 535 किलोमेटर की गोलाकार तक्छा में अस्तापित किया है यानि अगर PSLV की हम बात करें तो इसका जो नाम है दुरवी उपग्राव परच्छेपन यान अगला आपका क्वेशन है कि हाली में डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम मेमोरीज नेवर डाई नामक पुस्तका भी मोचन किसने किया है तो ये किया है आपके अमित साने ग्रहमंद्री अमित साने तमिलनाड के रामनात पूरम में पूर उडास्ट पति डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम की जीवनी और विराशत को सर्दान जली श्वरुप डॉक्तर एपीजे अब्दुलकलाम, मेंमोरीज नेवर डाई, नामक पुस्तका क्या किया है? बी मोचन किया है और इसके लेखक जो है Y.S. राजन और डॉक्तर एपीजे M. नाजे मा मरे कयान है तो इसके जो लेखक हैं वो कौन है? Y.S. राजन और डॉक्टर A.P.J. M. नाजिमा मरे कयान अगला आपका जो क्वेशन है वो है आपका उत्तर परदेश के किस जिले में राश्टिय सहीद इसमारक और राश्टिय रेलवे सुरक्षा संग्रालाई का उत्तगाटन हुआ है अगला आपका जो क्वेशन है वो है आपका हाली में वր्ड सिटी ज कल्चर फॉरम में सामिल होने वाला पहला भारती सहर कौन से है तो World Cities Culture Forum में सामिल होने वाला पहला भारती सहर जो है वो कौन सा है वो है आपका बैंगलूरू अगर हम World Cities Culture Forum की बात करें तो ये है आपका ये संस्कृति और रचनात्मक के परभाव और महत्व का आकलन करने तुलनात्मक अनुशंदान करता है और अपने निस्कर्सों को फोरम के साथ साजा करता है ताकि भागिदार जो सहर है वो हो साग्चा अधारित नीदिकत निन्ड़ाई ले सके है इसके बारे में और बात करें तो करनाटक की जो राजदानी है बैंगलूरू और World Cities Culture Forum का हिस्सा बनने वाला भारत का पहला सहर बना इससे पहले छे महादविपों के 40 सहर इस फोरम में सामिल है इसके बाद आपका अगला क्वेशन है हाली में भारत के तिराज सिवें सत्रंज ग्रेंड मास्ट तिराज में जो सत्रंज हुआ चैंपियंसिप हुए है उसके ग्रेंड मास्टर का उन बने है तो वो आपके बने हैं आदित्य सामंत और ये अभी केवल 17 साल के हैं अगला क्वेशन आपका है कि हाली में राजस्तान के किस जिले में चंबल नदी के तड़ पर विश्व का पहला हेरिटेज रिवर फ्रंट बनाए गया है तो ये आपका बनाया गया है कहां पे कोटा में विश्व का पहला ह चंबल नदी के तड़ पे है वहीं पे विश्व का पहला क्या बनाया गया है यो हैरिटेज रिवर फ्रंट 1281 की लागत में बनाया गया है अगला आपका जो क्वेशन है कि हाली में चर्चा में रही स.E.U. एन.I. परियोजना का समन्त किस राजसे है तो इस परियोजना का स श्पेस कंपनी, SpaceX द्वारा लॉंच बिश्व का सबसे बड़ा निजी संचार उपगुरौ कौन सा है, तो ये कौन सा है, ये है आपका जूपिटर 3, 27 जुलाई 2023 को SpaceX का सबसे बड़ा निजी संचार उपगुरौ जूपिटर 3, फॉलकन हेवी रॉकेट से, फ्लोरीडा में नासा के कैनेडी स्पेस सेंटर के लॉंच कॉमप्लेक्स 39A से लॉंच किया गया है, ये अब तक का सबसे बड़ा वानिजी संचार उपगुरौ है, अगला जो आपका क्वेशन है, हाली में आस्टेलिया के सर्वोज साहितिय सम्मान, माइल्स फ्रैंकलिन साहितिक प्रुसकार, 2023 किसे मिला है, यानि आस्टेलिया का सबसे सर्वोज साहितिक सम्मान है, वो है माइल्स फ्रैंकलिन साहितिक प्रुसकार, और ये मिला है किसको सं संक्री चंदरन को तो स्रिलंकाई मूल की जो आस्टेलिया लेखी का है संक्री चंदरन को उनके उपन्यास चाय टाइम एट सिनामन गार्डन्स के लिए 2020 का साइट्य पुरूसकार दिया गया है यहोज चंदरन का क्या था? तीसरा ही उपन्यास था जो उपन्यास परिवार यादों सुम्दा इनसल के बारे में एक कहानी है अगला आपका क्वेशन है कि हाली में बारत की दूसरे सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड किसके नाम है? तो यह है आपका नवीन पतनायक के नाम पे यह रिकॉर्ड है दूसरे सबसे लंबे समय तक नवीन पतनायक मुख्यमंत्री रहे हैं उडिसा के मुख्यमंत्री नवीन पतनायक भारत के दूसरे सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री रहे हैं इनसे पहले इनसे पहले सिक्किम के पूरू मुख्यमंत्री पवन कुमार चामलिंग के नम यह रिकॉड है पवन कुमार चामलिंग 24 वर्स और 166 दिन तक मुख्यमंत्री रही हाली में CISF की तर्ज़ पर अध्योगिक सुरप्शाबल किस राज़े में गठित किया गया है तो CISF की तर्ज़ पर अध्योगिक सुरप्शाबल किस राज़े में गठित हुआ है वो है रायस्तान राज़े में राजस्तान की ओध्योगिक कायों को सुरक्षा देने के लिए केंद्री ओध्योगिक सुरक्षाबल की तर्जपर राजस्तान ओध्योगिक सुरक्षाबल का गठन किया गया है इस बल में तीन बटालियन होंगी जिनका मुख्यालाई कहां पर होगा होगा भिवाडी में चित तोड़ गड में और बालो तरह में इनका मुक्छा लाई होगा आज की वीडियो का यह लास्ट क्वेशन है कि हाली में 24 कारगिल विजय दिवस कब मना गया है थो यह 24 कारगिल विजय दिवस मनाय गया है वो मनाय गया आपका 26 जुलाय को 26 जुलाई 23 को 24 वा कारगिल विजय दिवस मनाया है 26 जुलाई 1909 को 60 दिन के संगर्ष के बाद क्या हुआ था विजय हासिल हुई थी इसके समझ में जो कारेक्राम किया गया था तो ये कहां पर किया गया था कारगिल युद इसमारक जो द्रास लदाप में इस्तित है वहां पे 32 सेना द्वारा 25 वा 26 जुलाई को दो दिवसी उत्सव का आयोजन किया गया था आज के वीडियो में इतना ही आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा तो बने रहे है चैनल के साथ तब तक के लिए धन्यवाद